इसमें रहने वाले आप सबी भारत के लोगों को में हार दीख बधाई देती हूं संबिधान के लागू हने के दिन से लेकार आज तक हमारी जात्रा ओधभूत रही है और इससे केई अन्यों देशों को प्रेरोणा मिली है प्रतेक नागरिक को भारत की गोर्व गाथा पर गोर्व का अनुभव हता है जोब हम गुणतंत्र दिवस मनाते हैं तो अब एक राष्ट्र के रूप में हमने मिल जुलकर जो उपलब्धिया प्राप्त की है उनका हम उस्चव मनाते हैं भारत विश्च की सबसे पुरानी जीवन्त सभ्योताओं में से एक है भारत को लगतंत्र की जननी कहा जाता है फिर भी हमारा आधुनी गणतंत्र युगा है सतंत्रता के प्रारंभिक बर्ष में हमें अन्गिनित चुनतियों और प्रतिकुल परिस्तितियों का सामना कारना पड़ा लंबे विदेशी सासन के उनेक बुरे परिणामों में से दो कुप्रभाब थे भयंकर गरिवी और निरख्यरता फिर भी भारत अभी चलित रहा आशा और विश्वास के साथ हमने मानव जाती के इतिहास में एक अनुठा प्रयोग सुरू किया इतनी बड़ी संख्या में इतनी विविद्वताओं से भरा जनसमुदा एक लगतांत्रों के रूप में एक जुट नहीं हुआ था एसा हमने इस विश्वास के साथ किया कि हम सोब एक ही है और हम सोब भारत्या है इतनी सारे पंथों और इतनी सारी भासाओं ने हमें विवाजीत नहीं किया है बलकि हमें जोड़ा है इसलिए हम एक लगतांत्री गणतंत्रों के रूप में सफल हुए हैं एही भारत का सारतत्त है इसारतत्त संभिधान के केंद्र में रहा है और समय की कशोटी पर खराउत रहे सतंत्रता संग्राम के आदर्षों के अनुरूप हमारा गणतंत्रों को आधार देने वाला संभिधान बना महत्मा गांधिके नेत्रुत्तों में राष्टियो अंदलन का उद्देशो सतंत्रता प्राप्त कान्ना भी था और भारतियो आदर्शो को फीर से स्थापित कान्ना भी था उन दोसकों के संघर्ष और बोलिदान ने हमें नाके बल विदेशी सासन से बलकी थपेगे मुल्यों और संक्रिण विश्चो दुरुष्टिकन से भी आजादी दिलाने में मदद की सांती, बंधुता और समानता के हमारे सदियों पुराने मुल्यों को फीर से अपनाने में क्रांतिकारियों और सुधारों को ने दूर्तुर्शी और आदर्शबादी विभुतियों के साथ मिल कर काम किया जिनलोकोंने आधुनिक भारत्यों चिन्तन धारा को प्रभाहो कि दिया, उन्होंने आनवद्राहा प्रतवयन्तु विश्चोत हो, और ठात हमारे पास सभी दिशाओं से अच्छे विचार आए, के बईदिक उपदेश के अनुसार प्रगतिसिल विचारों का भी स्वागत क लंबे और गोहन विचार मन्थन के प्रिनाम सुरूप हमारे संविधान की संग्रचना हुई, हमारा ए बुनिया दी दस्ताबेज, दुनिया की सबसे प्राचिन जीवन्त सभ्यता के मानवताबादी दर्शन के साथ साथ आधुनिक विचारों से भी प्रेरित है, हमारा बाबा साहे भीम्राव आम्बेदकर का सदेव रूनि रहेगा, जिन्होंने प्रारुक समिती की अज्धक्यता की और संविधान को अंतिम रूप देने में महत्तो पुर्ण भूमिका निभाई, आज के दिन हमें संविधान का प्रारंभिक मोसोदा तेयार करने वाले विधि करना चाहिए, जिन्होंने संविधान निर्माण में सहायता की थी, हमें इस बात का गर्भ है कि उस संविधान सभा के सद्यस्चने भारत के सभी चेत्रों और समुदायों का प्रतिने धित्तों किया, संविधान निर्माण में सभा की पंद्रह महिला सद्यस्चने भी सम्भिधान में निहित आदर्शन निरंतन हमारे गणतंत्र को रहा दिखाई है। बाबा साहिब आम्बेतकोर और अन्यो विभुतियों ने हमें एक मानचित्रो तो था एक नोईतिक आधर प्रदान किया। उस रहा पर चलने की जिमिदारी हम सब की है। हम कफी होत्तक उनकी उमीदों पर खरे उत्रे भी है। लेकिन हम एक मानचित्रों की गांधी जी के सर्बद्दोई की आदर्शों को प्राप्त करना और थात सभी का उत्थन किया जाना आभी बाकी है। फिर भी हमने सभी छेत्रों में उस्साहजनक प्रगती हासिल की है। भरी बैसिक प्रुष्ट भूमी में प्राप्त की गई है। बैसिक महामरी चोथे बर्स में प्रभेश कर चुकी है। और दुनिया के अधिकांस हिस्षों में आथिक बिगास पर इसका प्रभा पड़ रहा है। शुर्वाती दर में COVID-19 से भारत की अर्थवेवस्ता को भी कफी छोती पहांची। फिर भी सक्व्यम, नेत्रुत्तो और प्रभावी संगर शिलता के बल पर हम सिग्र ही मन्दी से बाहर आगिये। और आपनी विकास जात्रा को फिर से शुरुकिया। अर्थवेवस्ता की अधिकांस केत्र आभ महामरी के प्रभाव से बाहर आगिया है। भारत सबसे तेजी से बढ़ते हुए बड़ी अर्थ व्यवस्ता में से एक है। बड़े ही संतस के विशय है कि जो लोग हासिय पर रह गये थे उनका भी योजना और कार्योक्रम में समावेश किया गया है। तथा अदद की गयी है। माच 2020 में घशित प्रधानमंत्री गरीब कल्लाण अन्य जोजना पर अमल करन्ते हुए। सरकार ने उस समय गरीब परिवारों के लिए खाद्यो सुरोख्या सुनिश्चित की जोब हामारे देशबासी COVID-19 की महामारी के कारण औकस्मात उत्पर्नोहिय आर्थिक ब्यवधान का सामना कर रहे थे। इस स्वहायता की बज़े से किसी को भी खाली पेट नहीं सोना पड़ा। गरीब परिवारों के हीत को सर्वपरी रखते हुए इस जोजना की वधी को बार बार बढ़ाया गया तो था लगबग 81 क्रोर देशबासी लाभननित होते रहे। इस स्वहायता को आगे बढ़ाते हुए सरकार ने गशना की है कि बर्ष 2023 के दोरान भी लाभर्थियों को उनका मासिक राशन मुक्त में मिलेगा। इस अइतिहासिक कधम से सरकार ने कमजर बर्गों को आर्थिक विकास में सामिल करने के साथ-साथ उनकी देगवाल की जमिदारी भी ली है। हमारे अर्थ व्यवस्ता का आधा सुदूर्ड हने के कारण हाम उपयोगी प्रयासों का सिल्सिला शुरू करने और उसे आगे बढ़ाने में सक्यम हसके। हमारा अंतिम लख्य एक एसा बाताबरण बनाना है जिससे सभी नागरिक व्यक्तिगोत और सामोहिक रूप से आपनी बास्तोमिक छमताओं का पूरा उपयोग करे और उनका जीवन फले फुले। इस उद्धेशों की प्राप्ति के लिए सिख्या ही आधार सिला तियार करती है। इसलिए राष्ट्य शिख्यानिती में महत्तो कांग की परिवर्तन किये गे हैं। शिख्या के दो प्रमुक उद्धेश्यों कहें जा सकते हैं। पहले आर्थिक और समाजिक सक्षक्तिकरण और दूजरा सत्यों की खोज। राष्ट्य शिख्यानिती इन दोनों लख्यों को प्राप्त कारने का मार्ग प्रशोस्त करती है। यह निती सिक्कार्थियों को एकिसी सोधी की चुनतियों के लिए तियार करते हुए हमारी सभ्यताप और आधारीत ज्ञान को समकालिन जीवन के लिए प्रासंगिक बनाती है। इस निती में सिख्या प्रक्रिया को बिस्तार और गेहराई प्रदान करने के लिए प्रदग्गी की की महत्तो प्रणभूमिका को रेखांकित किया गया है। हमें COVID-19 के शुरुआती दोर में ये देखने को मिला कि प्रदग्गी की में जीवन को बदलने की सुंभा बनाए होती है। डिजिटल इंडिया मिशन के तहट गाओं और सोहर की दूरी को सुमाप्त करके सुचोना और संचर प्रदग्गी की को सुमावेसी बनाने का प्रयास किया जा रहा है।